समय की कीमत, समय की कीमत दोस्तों वही समझता है, इसीलिए जो कि आगे ज़िंदगी में बहुत कुछ कर जाता है वही समय की कीमत समझता है। इसलिए दोस्तों मैंने यहाँ पे आपके लिए कुछ लाइंस लिखी हुई है, क्या लिखा है समझिएगा। समय की कीमत समझो, अगर आज आप समय की कद्र नहीं करोगे, समय की कीमत दोस्तों समझिए, अगर आप अभी भी आज भी इस समय की कद्र नहीं करोगे तो आने वाला जो समय होगा वो आपको बर्बाद कर देगा। क्योंकि आज जो अभी आप कर रहे हैं उस समय को बर्बाद कर रहे हैं तो आने वाला समय आपको बर्बाद कर देगा। इसलिए समय की इज्जत करना सीखो, कद्र करना सीखो। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने परिवार success knowledge youtube channel पर। तो दोस्तों आज जैसा कि आपको पता है मैं आपको फिजिक्स पूरी तरह से विद न्यूमेरिकल के कंप्लीट करवा चुका हूँ। ऐसी टिप्स एंड ट्रिक बताया हूँ जिसमें से no coaching, no tuition, only trick and tips. अगर आप वहाँ पे कोचिंग ट्यूशन सारा कुछ छोड़ के उन्हीं टिप्स एंड ट्रिकों को फॉलो करते हैं तो आपका 90 प्लस फिजिक्स में लाने से कोई नहीं रोक सकता। और अगर आज इस जो वीडियो पे मैं आज बताने वाला हूँ आपको टाइम टेबल, अगर इस टाइम टेबल से जो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ 15 दिन का टाइम टेबल, ज़्यादा दिन नहीं, 15 दिन, 15 प्लस मान लीजिए 20 दिन का टाइम टेबल, 20 दिन में अगर आप इस टाइम टेबल को फॉलो कर लेते हो, और मैं एक वीडियो देखने के लिए आपको और सजेस्ट करूँगा, अगर आप उसे भी देख लेते हो तो समझ लीजिए कि आपके 90 प्लस लाने से कोई भी नहीं रोक सकता। नाम बदल दूंगा मैं अपना और इस वीडियो को डिलीट कर दूंगा, अपना चैनल बंद कर दूंगा अगर आपको 90 प्लस नहीं आए, अगर आप इसी टाइम टेबल से पढ़ते हैं जो मैं आज आपको यहाँ बताने वाला हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि और भी दोस्त आपके मेरे साथ जुड़ सकें। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम दोस्तों यहाँ पे देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक, कुछ महत्वपूर्ण बातें जो आपकी ज़िंदगी में हमेशा काम आएंगी, आज भी काम आएंगी और काम आती रहेंगी, आपके एग्जाम पर भी काम आएंगी। तो सबसे पहली बड़ी बात यह है दोस्तों कि ठान लो। यहाँ पे देखो मैंने लिखा हुआ है आपके लिए लाइन कि ठान लो तो जीत है, नहीं तो हार तो पक्का है। अगर आप ठानते नहीं हो कि मुझे क्या करना है, जिद नहीं करते हो, कुल मिलाकर मैंने आपको बताया था जिद्दी बनो। अगर आप जिद्दी नहीं बनते हो तो आपकी जी-, जीत मुश्किल है दोस्तों। अगर आप जिद्दी बन जाते हो इंसान कुछ भी कर सकता है यार। आपके पास क्या नहीं है, आपके पास अच्छी बुक्स नहीं है, टॉपर जो, जो अच्छे मार्क लाता है क्या उसके पास कहीं से और बुक आ जाती हैं, क्या फीस वो अलग कहीं देता है, क्या ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों कोचिंगें नहीं करता, आप नहीं करते तो क्यों नहीं ला सकते आप? जब वो टॉपर ला सकता है तो आप भी ला सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे मेन ज़रूरत है लक्ष्य की। किसकी ज़रूरत है दोस्तों? लक्ष्य की। आपके पास एक लक्ष्य नहीं है कि मुझे 85 प्लस चाहिए, कि मुझे 90 प्लस चाहिए, कि 95 प्लस चाहिए। इन तीनों लक्ष्य में से सबसे पहले आपको एक लक्ष्य चूज करना है कि मुझे कितने प्लस चाहिए इन 20 दिनों के इस टाइम टेबल पर, तो ही आपके आ पाएंगे, अन्यथा नहीं आ पाएंगे दोस्तों। तो सर्वप्रथम आपको ठान लेना है और जिद्दी बन जाना है कि मुझे लाना है तो लाना है और कितने लाना है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है कि दोस्तों आलस बिल्कुल भी नहीं करना। आपको 20 दिनों तक ये आलस बिल्कुल भूल जाना है कि आलस भी होता है क्या। इस आलस को बिल्कुल भूल जाओ, आलस मनुष्य का शत्रु है। तो दोस्तों इस आलस को जीवन भर के लिए त्याग दो। इसके लिए आप एक घंटे के लिए क्या करना है तो आलस दूर होगा, मैं बताऊंगा अभी आपको। प्रतिदिन दोस्तों सेकंड हमारा जो टॉपिक है थर्ड, उसमें मैंने लिखा हुआ है प्रतिदिन टाइम टेबल से पढ़ो। प्रतिदिन जो मैं यहाँ पे आपको टाइम टेबल बनाऊंगा, स्ट्रेटजी बताऊंगा, आपको चाहे लाख बिगड़ जाए आप उस काम को 20 दिन के लिए छोड़ दीजिए। आपको मैं एक दो घंटे ऐसे बताऊंगा जिसमें आपके बिगड़ने वाले काम हो उसमें आप कर भी सकते हैं, लेकिन आप इस समय कार्य को छोड़ दीजिए। बिल्कुल टाइम टेबल जो मैं बताऊँ उसके लिए तत्पर रहिए। मैं ये भी बताऊँगा कि आपको कितने बजे तक खाना खाना है, कितने बजे नहीं खाना है। इसके बाद मेरी हर वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों अगर आप 24 घंटे पढ़ाई करते हैं ना, 24 घंटे, कितने घंटे, 24 घंटे, तो 24 घंटे में मेरे को दे दीजिए आप 20 मिनट। कितने मिनट, 20 मिनट। इन क्योंकि मैं दो वीडियो अपलोड करता हूँ दिन भर में, पहले चार करता था अब दो करता हूँ, क्योंकि आ, आप लोग के पेपर हैं तो ज़्यादा आप यहाँ पर ध्यान ना दें। इस बीस मिनट में मैं आपको ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताता हूँ कि अगर आपके एग्जाम पर आपको मिल जाते हैं तो फिर आपको मान लीजिए कि वहाँ पर पाँच या दस मार्क भी फिक्स हो जाते हैं। तो क्यों ना दोस्तों आप मुझे बीस मिनट ये ज़रूर दें। फिर इसके बाद यह है कि मेरी हा, मेरी हर वीडियो आप ज़रूर देखेंगे। फिर इसके बाद कभी भी निगेटिव नहीं सोचना आपको दोस्तों, कभी भी आप निगेटिव ना सोचें। अगर आप निगेटिव सोचते हैं कि मैं नहीं ला सकता यार, मैं नहीं कर सकता यार, क्योंकि मुझे ये नहीं आता, मुझे वो नहीं आता, मेरे पास ये कोचिंग नहीं है, मेरे पास वो कोचिंग नहीं है, मेरे पास स्टडी मटेरियल नहीं है, मेरे पास नोट्स नहीं है, मेरे पास मतलब ऐसी अगर आपकी थिंक आ रही है आपके दिमाग में कि मेरे पास ये नहीं है, मुझे फीस नहीं मिलती, अगर आप फालतू की चीज़ों में व्यस्त रहते हैं, मोबाइल में व्हाट्सअप चलाते हैं और फालतू चैटिंग करते हैं किसी से भी, अपने दोस्त से या किसी से भी, जी एफ से, किसी से भी चैटिंग करते हैं, तो वो सब आपके लिए व्यर्थ होगा दोस्तों। अगर आप इस समय को बर्बाद कर रहे हैं तो फिर समय आपका क्या करेगा, मैंने पहले ही वीडियो पे बता दिया है। इसके बाद है कि दोस्तों लक्ष्य ज़रूर बनाएं। अगर आपने लक्ष्य नहीं बनाया तो फिर समझ लीजिए कुछ होने वाला नहीं है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि सर्वप्रथम कोई भी टॉपिक आप उठाइए, उस टॉपिक के प्रत्येक चैप्टर से, किस किस चैप्टर से, प्रत्येक चैप्टर से आपको 10 क्वेश्चन उठाने हैं। कैसे क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन उठाने हैं। अब ये क्वेश्चन आपको कैसे उठाने हैं वो भी मैं बता देता हूँ। सपोज करिए आपके किसी भी उस पर 15 टॉपिक हैं, मान लीजिए फिजिक्स लिया आपने और फिजिक्स या केमिस्ट्री लिया, उस पर आपके मान लीजिए 15 टॉपिक हैं, तो 15 टॉपिक में आप 10-10 क्वेश्चन को निकालिए। कितने कितने क्वेश्चन को, 10-10 क्वेश्चन को। 10-10 क्वेश्चन में से जब आप 10 क्वेश्चन निकालेंगे तो इसमें जब 15 चैप्टर में पंद्रह गुणा करेंगे तो 150 क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन, 150 क्वेश्चन। अब इन्हीं 50 क्वेश्चनों में आपको टॉप करना है, वो कैसे करना है यहाँ पे मैं बताता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि आपके मार्केट में बहुत सारी विद्या या क्वेश्चन बैंक अवेलेबल हैं, अवेलेबल है दोस्तों। तो जैसे कि आपको मैं भी दे रहा हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और भी कोई दे रहा है या फिर आप जो नहीं मान रहे, तो आप इसके लिए सब सर्वप्रथम क्या है कि आप विद्या ले लीजिए। क्या ले लीजिए, एक विद्या ले लीजिए, या फिर आप क्वेश्चन बैंक जो भी ले लीजिए। उस पर देखिए दोस्तों सन पड़े रहते हैं 2019, 2017, 2018, 2015, इस प्रकार से क्वेश्चन ऐसे जैसे क्वेश्चन ये लिखा हुआ है, मान लीजिए सपोज करिए ये क्वेश्चन है तो इस क्वेश्चन में दोस्तों लिखा होगा 15, 16, 17, तो इस प्रकार समझ जाइएगा कि ये ज़्यादा बार पूछा गया है, अर्थात ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस क्वेश्चन को मुझे ले लेना चाहिए। तो अब मैं दोस्तों आपको बताता हूँ कि क्या आप 10 क्वेश्चन एक चे-, ए, एक चे-, एक सब्जेक्ट के डेली एक 10 क्वेश्चन तैयार नहीं कर सकते? तो बिल्कुल कर सकते हैं दोस्तों। तो अब आप इन 10 क्वेश्चनों को इस प्रकार से छांटेंगे और क्वेश्चन क्वेश्चन एक ऐसे ही पेज पे लिख लेंगे। फिर क्या करेंगे, उन क्वेश्चनों को मेरे चैनल से देख लेंगे। मैं उस पर बहुत सारे स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करवा चुका हूँ, जिस पर आपको उस क्वेश्चन की ट्रिक भी मिलेगी और याद रखने की टिप्स भी मिलेगी, किस प्रकार से आपको जीवन भर इस क्वेश्चन को याद रखना है और पेपर में अच्छे मार्क लाना है, सारा कुछ उस वीडियो में बताया जाएगा। इसके बाद हमारा है कि दीर्घ उत्तरी क्वेश्चन को तैयार करना है। सबसे पहले सर्वप्रथम आपको दीर्घ उत्तरी 5-5 अंक वाले जो क्वेश्चन होते हैं उनके, उनको आपको सबसे पहले इस चैप्टर में तैयार करना है। मान लीजिए चैप्टर में आपने 10 क्वेश्चन छांटे, जिसमें से आपके 5 क्वेश्चन 5 अंक वाले हैं, तो सबसे पहले इन 5 अंक वाले क्वेश्चनों को तैयार करना है। अगर आप इन 5 अंक वाले क्वेश्चनों को तैयार कर लेते हैं तो इनसे देखो क्या बनता है, मैं आपको बता देता हूँ। इन्हीं क्वेश्चनों से आपके फिर कुछ बहुविकल्पी बनेंगे, कुछ दीर्घ उत्तरीय बनेंगे, कुछ अति लघु उत्तरीय बनेंगे। तो इन्हीं जब ये 5 नंबर का आपको क्वेश्चन पता है, अब मान लीजिए अगर आपको चैप्टर पूरा आ रहा है तो उस चैप्टर के जितने भी क्वेश्चन, सपोज एग्जांपल दे रहा हूँ, अगर आपको कोई चैप्टर आ रहा है तो उस चैप्टर का कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा तो उसे आप कर पाएंगे ना, बिल्कुल कर पाएंगे। इसी प्रकार जो बड़ा क्वेश्चन होता है उसी से छोटे-छोटे क्वेश्चन बनते हैं। तो अगर आपने दीर्घ उत्तरीय या 5 अंक वाले क्वेश्चन तैयार कर लिए उस चैप्टर के, तो छोटे-छोटे वाले जो क्वेश्चन होंगे वो आसानी से तैयार हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपको बड़ा क्वेश्चन तैयार करना है। अगर आप बड़ा क्वेश्चन तैयार कर लेते हैं तो छोटा क्वेश्चन आपको आसानी से तैयार हो जाएगा। हालांकि उसी क्वेश्चन बैंक या विद्या से ज़रूर सारे क्वेश्चनों को पढ़ें, जो कि एक भी बार सन पढ़ा है ना तो उसे ज़रूर पढ़ें। जिसे लगता है कि ये पूछा जा सकता है या किसी ने बताया या मैंने बताया तो उसे ज़रूर एक बार पढ़ लें और उनसे 10 क्वेश्चन ही निकालने हैं, सभी चैप्टरों से करना है। अब बात आती है कि आपको कितने टाइम क्या करना है, कितने टाइम खाना खाना है। तो यहाँ पर बहुविकल्पीय लघु उत्तरीय, और एक बात मैं बता दूँ दोस्तों, यहाँ पर हेडिंग, हेडिंग का बहुत बड़ा महत्व होता है दोस्तों। अगर हेडिंग आप याद कर लेते हैं तो आपका मैटर काफ़ी फिनिश हो जाता है। तो आप हेडिंग जरूर पढ़ें और हेडिंग पे अपना फोकस करें। इसके बाद दोस्तों 3 या 4 वर्ष का या अनसॉल्व पेपर एक आप, आपके मार्केट में बुक स्टॉल जहाँ है वहाँ पे अवेलेबल है, तो वहाँ से आपको एक अनसॉल्व खरीद लेना है। ज़्यादा से ज़्यादा 30 या 40 रुपये में आपको मिल जाएगी। इसके बाद 30 या 40 रुपये में जो मैंने ऊपर बताई है विद्या, वो भी मिल जाएगी। तो इनको आपको दोस्तों 30 या 40 रुपये यानी कि 100 रुपये आपको खर्च भी कर देने हैं। तो आपको 100 रुपये खर्च। इसके बाद आपको मैं बता दूं, दिन में अगर आप 4 बजे उठते हैं, 4 बजे उठने की स्ट्रैटेजी लाइए, 4 बजे उठिए दोस्तों। 4 बजे उठने के बाद 7 ए एम तक आप ऐसा सब्जेक्ट पढ़ें जो आपको याद करना है। क्या करना है आपको? याद करना है। जैसे कि बहुविकल्प ये 5 अंक के फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ मान लीजिए, फिजिक्स में आपको कुछ भी नहीं याद करना पड़ेगा, मैं गारंटी देता हूँ। अगर मेरे ज-, चैनल से आप स्टडी करते हैं फिजिक्स या केमिस्ट्री की, तो आपको कुछ याद नहीं करना पड़ेगा। जो भी आपके इकोनॉमिक्स, इतिहास, भूगोल, जो भी चैप्टर इस प्रकार के हैं, हिंदी, इंग्लिश, अगर आपकी रटने वाले सब्जेक्ट हैं तो इनको सुबह आप पढ़ लीजिए। इसके बाद सात से नौ दो घंटे का ब्रेक रहेगा, जिस पर आपको फ्रेश भी होना है और खाना वगैरह सारा कुछ काम करना है एक घंटे में, और एक घंटे में ऐसा काम कर लेना है जो आपका बन नहीं रहा हो, बिगड़ रहा हो आपके बिना। फिर इसके बाद नौ बजे से बारह बजे तक पढ़ाई करनी है, तीन घंटे, तीन घंटे यहाँ हो गए और तीन घंटे यहाँ हो गए। फिर इसके बाद बारह बजे से दो बजे तक आपको लंच करना है। फिर इसके बाद दो बजे से लेकर पाँच बजे तक पढ़ना है, तो यानी कि दो तीन पाँच, तीन घंटे हो गए, तीन घंटे हो गए, तीन घंटे हो गए, कितने घंटे हो गए दोस्तों, नौ घंटे। फिर रात में आपको सात बजे से लेकर ग्यारह घंटे पढ़ना है, नौ चार तेरह, और दो घंटे आपको अगर एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है दोस्तों, कहीं पे अगर आप टाइम निकाल पा रहे हैं तो उस टाइम पर भी आपको पढ़ लेना। याद रहे कि अगर आप लर्निंग सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो आप उस सब्जेक्ट को पढ़ें तो, लेकिन उसे ज़ोर ज़ोर से पढ़ें, चिल्ला चिल्ला कर पढ़ें, धीमे धीमे उसको नहीं पढ़ना है, वरना आपका वहाँ पे मन नहीं लगेगा। इसके बाद एक घंटे में अगर आप एक घंटे पढ़ चुके हैं तो वहाँ पे पाँच मिनट, कितने मिनट, पाँच मिनट, ये नहीं कि आप अगर कुर्सी चेयर पर ही पढ़ना है, आपको बिस्तर पर नहीं पढ़ना। इसके बाद आप पाँच मिनट उठ करके आपको हर पाँच, पच-, पचपन मिनट के बाद अपने मुंह को धुलना है, इसके बाद पानी पीना है या पाँच मिनट रेस्ट करना है। इसके बाद आप देखेंगे कि आपका माइंड, आपका दिमाग रिफ्रेश हो चुका होगा और आपकी नींद जो आ रही होगी वो भी भाग चुकी होगी। तो बस दोस्तों आपको यही कुछ अपनाना है, टिप्स एंड ट्रिक जो मैंने बताई। तो इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और यार बाद में कह रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको एनडीए एयरफोर्स तक की सभी प्रकार की स्ट्रेटेजी तैयारी करवाई जाएगी। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।